Hello all today we will discuss about brackets की how many types of brackets देखो ब्रैकेट वैसे तो टू थ्री फोर टाइप्स की फोर टाइप्स फाइव टाइप्स की भी ब्रैकेट्स होती है, लेकिन जो थ्री टाइप की ब्रैकेट्स है इस, इनका मोस्टली यहाँ पे हर जगह इन्हीं का यूज़ होता है। तो फ़र्स्ट ब्रैकेट आती है हमारे पास ऐसे, जब हम गवर्नमेंट स्कूल में थे तो हम इसको पढ़ते थे छोटा कोष्टक। आज तो बोलने में भी मुश्किल लग रहा है बट ये होती है हमारी राउंड ब्रैकेट। और सेकंड हमारे पास आती है स्क्वायर ब्रैकेट। स्क्वायर ब्रैकेट को हम बिग ब्रैकेट भी बोलेंगे, रेक्टेंगुलर बॉक्स भी बोल सकते हैं, और इसको हम लोग बोलते थे बड़ा कोष्टक। उसके बाद आ जाती है हमारी ब्रैक्स। कर्ल हम इसको बोलते हैं, मिडल बोल सकते हैं, फ्लावर ब्रैकेट बोल सकते हैं, इसके बहुत सारे नाम हैं, लेकिन हम जो बोलते थे वो बोलते थे मजला कोष्टक। ठीक है, तो क्या होता है mathematics के अंदर सबसे पहले हमें ब्रैकेट सॉल्व करनी पड़ती है। ब्रैकेट सॉल्व करेंगे उसके बाद हमारा क्वेश्चन का जो आंसर है वो बिल्कुल सही आएगा। तो अब देखो यहाँ पे हमें एक क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है, ये क्वेश्चन गिवन है हमें यहाँ पे एक। अब इस क्वेश्चन में क्या है, हमें ब्रैकेट सॉल्व करनी है। तो सबसे पहले हम राउंड ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम स्क्वायर ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम कर्ल ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। ठीक है, आप इसको नेम भी दे सकते हो। फर्स्ट पे आती है हमारी राउंड, सेकंड पे आती है हमारी स्क्वायर, स्क्वायर ब्रैकेट, और उसके बाद आता है हमारा कौन सी मजला, यानी कि हमारा जो फ्लावर कर्ल ब्रैकेट है वो आती है। <clears throat> हमें उसको सॉल्व करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे। विदाउट इसके आपका क्या होगा, क्वेश्चन बिल्कुल रॉन्ग हो जाएगा। तो फर्स्ट जब आप ये ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, इस ब्रैकेट के अंदर आपको देखना है क्या है। अब इस ब्रैकेट में आपके पास है हमारे पास फोर माइनस टू, ठीक है, फोर माइनस टू हमारे पास क्या होता है, क्या आ जाएगा अगर हम माइनस करेंगे टू। तो देखो जो हमारे पास ये ब्रैकेट्स है, इस ब्रैकेट्स को आपको नहीं हटाना, आपने सेम लिखना है, सेम चलते जाना है। पहले हमने क्या किया, स्टेप बाय स्टेप चलना है। फर्स्ट ये था आपके पास, तो आपने ये किया, उसके बाद आपने स्क्वायर ब्रैकेट लगाई, उसके बाद क्या है थ्री प्लस फोर में से आप टू को माइनस करेंगे तो क्या आएगा टू। अब जब मैंने ब्रैकेट को सोल्व कर दिया तो हम मैं यहाँ ब्रैकेट का सैंपल नहीं डालूंगी, और मल्टीप्लाई क्या आएगा थ्री, और ये हमने क्या किया क्लोज किससे, स्क्वायर ब्रैकेट से, और ये हमारे पास कौन सी ब्रैकेट आ गई, ब्रेक ब्रैकेट आ गई है हमारे। अब हम सॉल्व कर रहे हैं अपनी स्क्वायर ब्रैकेट। अब स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आप जैसे मर्जी सॉल्व कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। या तो पहले इसको इसके साथ प्लस करके करो, या टू को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करके करो। बस हमें क्या करना है, इस ब्रैकेट के अंदर जो है उसको सॉल्व करना है। तो आप करोगे थ्री प्लस टू थ्री ज़ा सिक्स। अब आपने क्या करना है, ये लास्ट में कर्ल ब्रैकेट सॉल्व करनी है। सिक्स प्लस थ्री आपके पास क्या हो जाएगा नाइन। तो ये क्या आ गया, आंसर आ गया। यही मोस्टली हमारे पास जो है मैथ्स में यूज़ होता है। बाय बाय, नेक्स्ट में मिलते हैं वीडियोज़ में। ओके।